एक पुरानी कहावत है, पिंजरे खोलने का क्या फायदा जब उड़ना ही ना आता हो। कुछ ऐसी ही परिस्थिति रही है भारत में जनजाति समाज की। आजादी के बाद से ही मुख्य धारा में जनजातियों को उनके प्राकृतिक ज्ञान और भाषा की वजह से पिछड़ा हुआ समझा जाता था। जनजातियों के लिए योजनाएं तो बनाई गईं, लेकिन उन योजनाओं को समझने और उनका प्रयोग करने के लिए जरूरी शिक्षा जनजातियों के पास कभी पहुंची ही नहीं। शिक्षा आधार है हमारे विकास का, हमारे भविष्य का।
So regarding life also, yeah.
शिक्षा नए द्वार खोलती है, नए अवसर प्रदान करती है, नई क्षमताएं उभारती है। अब जनजातियों के संसाधन बढ़ाए जा रहे हैं। उनकी समस्याओं को समझते हुए स्पेशलाइज्ड, डिसेंट्रलाइज्ड शिक्षा उनके गांव तक पहुंचाई जा रही है, जिसकी वजह से अब वह उड़ने के लिए तैयार हैं।
हम तो सर कक्ष पाँचवीं तक पढ़े हैं। उस टाइम ये साधन नहीं था, उतनी सोच नहीं थी, फादर से भी गरीब थे, इसलिए हम नहीं पढ़ पाए। तभी दोष किसको दें, समय का परिकल्पना जी।
हम चाहते थे कि हमारे भी बच्चे थोड़ा बहुत आगे जाए ना, कि हमारे जैसे थोड़ा ये कि हम चाहते थे, हम भी पढ़ना चाहते, बहुत शौक था पढ़ने का, लेकिन बहुत सारे बच्चे थे इसलिए पढ़ा नहीं पाए।
घर की थोड़ी प्रॉब्लम थी कि आगे पढ़ा नहीं पाए सर।
पैसा नहीं था, थोड़ा गरीब था।
गांव की स्थिति समझकर, घर की स्थिति समझकर परिवार वालों ने सोचा कि नहीं यार ये पढ़ेगा तो मेरा घर का काम कोई करेगा नहीं।
मैं पढ़ना चाहता था, लेकिन घर के स्थिति के कारण जो पढ़ नहीं पाया।
सर जब शिक्षा नहीं मिली तो।
आदिवासी समूह हमेशा से ही गांव और शहरों से काफी दूर ही बसते हैं। इनके बच्चों को school पहुंचने के लिए कभी पहाड़ तो कभी नदी से गुजरना पड़ता था, तो कभी रोज तीस से चालीस किलोमीटर दूर जाना पड़ता था। यहाँ के बच्चे सपने तो देखते थे, लेकिन उसे पूरा करने का उनके पास कोई रास्ता नहीं था। इसी वजह से अनुसूचित जनजातियों में अनेक बच्चे दसवीं कक्षा के पहले ही school जाना छोड़ देते हैं।
मैंने देखा वहाँ पर जो बच्चे हैं हिंदी भी सही तरह से नहीं बोल पाते हैं, वो सादरी बोलते हैं, वो छत्तीसगढ़ी बोलते हैं। तो उनको समझाने के लिए जब मैंने देखा कि वो मैथमेटिक्स के और इंग्लिश दो विषयों के डर से वो school छोड़ करके चले जाते हैं। ड्रॉप आउट का रेट बहुत बड़ा था।
इन्हीं समस्याओं और बाधाओं को दूर करने के लिए Eklavya Model Residential School यानी E M R S की शुरुआत हुई।
The tribal students एक अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रहा था to get a good public school education. So because of that, E M R S schools were established to give tribal students एक opportunity to experience public school education. जब सब शुरू हुआ था, हमारा स्टाफ बहुत कम था at that time,
उस समय हम लोग चार टीचर थे,
मेरे पास मात्र तेरह टीचर थे,
students भी बहुत कम था,
छियालीस बच्चों का एडमिशन हुआ था।
बिल्डिंग कुछ नहीं था,
एक बहुत बड़ा गैप था और उस गैप को भरने के लिए मुझे अथक प्रयास करने पड़े।
बिल्कुल नई स्कीम, कोई गाइडलाइंस नहीं।
there was no land, nothing.
Infra की बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी।
दस बारह पीस डेस्क बेंच था, एक टेबल था।
जरा सा मौसम खराब हो, लाइट चली जाए, लाइट चली जाए तो पानी नहीं चढ़ेगा।
This was बहुत छोटा सा गांव था, रोड्स भी अच्छा नहीं था ना, so vehicles used to refuse to come to this place of gangyep.
सिर्फ school शुरू करके ही इन समस्याओं का समाधान नहीं होता। इन स्कूलों को आधुनिक और यहां पढ़ने वाले बच्चों को मुख्य धारा के काबिल बनाना भी जरूरी था। दो हज़ार उन्नीस में शुरू की गई केंद्रीय क्षेत्र की योजना में एकलव्य school का बजट बढ़ाया गया ताकि ये school देश के किसी भी प्राइवेट या पब्लिक school से पीछे ना रहें।
हॉस्टल्स बने, डाइनिंग हॉल बना, टीचर्स रेजिडेंसेस बनने शुरू हुए। इसके अलावा computer lab, other labs and library, इन सब के लिए अलग से फंडिंग होती है उनके इस्टेब्लिशमेंट के लिए। हम लोगों ने धीरे धीरे उसको आगे बढ़ाया।
दो हज़ार तेरह चौदह में एकलव्य स्कूलों का कुल बजट दो सौ अठहत्तर दशमलव सात छह करोड़ था, जो कि दो हज़ार तेईस चौबीस तक बढ़ाकर पांच हजार करोड़ कर दिया गया। वैसे ही जहां दो हज़ार तेरह चौदह में हर एक बच्चे पर बयालीस हजार रुपए खर्च किए जाते थे, वहीं अब हर एक बच्चे के लिए एकलव्य स्कूलों को एक लाख नौ हजार रुपए मिलते हैं। यही नहीं, जहां दो हज़ार तेरह चौदह में तकरीबन चौंतीस हजार बच्चे इन स्कूलों में पढ़ रहे थे, वहीं अब ये संख्या एक लाख तेरह हजार के पार पहुंच चुकी है।
सरकार ने इस योजना के तहत चार सौ बावन नए स्कूलों की घोषणा भी की है, जिसके चलते मार्च दो हज़ार छब्बीस तक सात सौ चालीस एकलव्य school कार्यरत होंगे, जबकि दो हज़ार तेरह चौदह में मात्र एक सौ उन्नीस school कार्यरत थे।
But over the years infrastructure had developed now. बच्चे लोग ने क्या मिला था? बहुत अच्छा सा classrooms, very good facilities in the hostels. Now बच्चे लोग वो experiencing a kind of a luxurious life also, क्योंकि अभी क्लासरूम्स में हमारा क्या है, everything is digital learning.
बच्चों के खेलने के लिए मेरे पास पूरी आधुनिक व्यवस्थाएं हैं। मेरी क्लासेस जो चौक से लिखते थे, आपने देखी होंगी, सभी स्मार्ट क्लास है।
अब देश के कई एकलव्य स्कूलों में स्मार्ट क्लासेस हैं। तकरीबन उनतीस हजार करोड़ रुपए इस योजना को प्रदान किए गए हैं और इसके तहत अड़तीस हजार टीचर्स और स्टाफ नियुक्त किए जाएंगे। पुराने स्कूलों के नवीनीकरण के लिए पांच करोड़ रुपए प्रत्येक school को दिए जा रहे हैं और नए स्कूलों का कंस्ट्रक्शन बजट भी लगभग तीन गुना करते हुए इसे बारह करोड़ से लगभग अड़तीस करोड़ किया गया है। पहाड़ी और दूरस्थ क्षेत्रों में बजट सोलह करोड़ से अड़तालीस करोड़ किया गया है। लेकिन इमारतें खड़ी करने से इंसान खड़े नहीं हो जाते। अभी भी टीचर्स और सरकार के सामने कई समस्याएं थीं। इन स्कूलों में आने वाले बच्चों में आत्मविश्वास की कमी थी और इनके संकोच के कारण इनकी प्रतिभाएं जानना काफी मुश्किल था। सबसे अलग थलग रहने के कारण इन्हें बाहरी दुनिया का कोई अनुभव नहीं था।
गांव में रहे हैं सर तो ज़्यादा कुछ पता नहीं था, मतलब सारी चीज़ें यहीं पे सीखी है सर हमने, हर चीज़ बोलना भी सर यहीं पे सीखा है।
मेरे को तो बचपन में होता था, कोई मेरे से पूछता था नाम कि तुम्हारा नाम बता दो, मैं डर जाती थी, रो जाती थी। मेरी मम्मी तो बहुत मतलब कहती थी कि इससे कुछ मत पूछो, लेकिन यहाँ आने के बाद जब टीचर्स ने सिखाया कि नहीं तुम्हें बोलना है, गलत बोलो बट बोलो।
बच्चे लोग का ड्रीम्स इतना छोटा था actually, they had no courage to think हम ये कर सक सकेगा, you know like that. बहुत छोटा छोटा था।
अपने अंदर एक डर ही रहता था कि अगर मैं कुछ बोल दूंगा तो वो गलत हो जाएगा, फिर इसलिए कुछ नहीं बोलते थे।
हर जनजाति और क्षेत्र के बच्चे अलग थे, उनकी समस्याएं अलग थीं और उनकी जरूरतें भी अलग थीं। तभी इनकी जरूरतों को समझते हुए और इनको अपने परिवेश के हिसाब से शिक्षा देने के लिए हर school को नई तकनीक अपनाने की और नए तरीके अपनाने की स्वतंत्रता दी गई।
और हमको मालूम था that Normal education system was not the answer.
आधुनिक शिक्षा के साथ साथ आधुनिक टेक्नोलॉजी का यदि हम उपयोग नहीं करेंगे तो हम पिछड़ जाएंगे।
Music, culture activities, entertainment, sports. Through those activities, I won the hearts of the children, I won the interests of the children. Na?
हमने अपने बच्चों में मैथमेटिक्स के प्रति, साइंस के प्रति इंटरेस्ट पैदा करने के लिए clicker technology, language lab, Microsoft team, tab on wheel, flipped classroom आदि की व्यवस्था की है।
हम लोगों के पास एक दूसरा तरीका है रेमेडियल क्लासेस का।
They don't have to go anywhere for coaching classes क्योंकि best coaching classes are provided here, सिर्फ हमारा students के लिए,
इनफॉर्मल काइंड ऑफ टीचिंग चलती है और बच्चों को बिल्कुल अपना जो मोस्ट कंफर्टेबल तरीका रहता है उस तरीके से पढ़ाते हैं। एक से डेढ़ घंटे की class,
free of cost. And that time इतना exams materials we give them, mock tests and all that also.
ये बच्चे महज दस से ग्यारह वर्ष की आयु में ही अपना भविष्य बनाने के लिए छठी कक्षा से ही अपने घर और परिवार से दूर यहां रहकर पढ़ते हैं। घर पर शिक्षा का उचित वातावरण न होने के कारण इन बच्चों को अपना भविष्य संवारने के लिए उचित मार्गदर्शन नहीं मिल पाता था। इन वजहों से school का एक महत्वपूर्ण कर्तव्य है कि बच्चों को मार्गदर्शन देते हुए एक तनाव मुक्त वातावरण भी दिया जाए।
That was the first time being away from family, being away uh, from my friends. Journey was quite difficult, but over the time it just I just got used to it.
तो मुझे पता नहीं था कि जिस दिन काउंसलिंग है उसी दिन हमने यहाँ रुकना था। तो रुके और मेरे मम्मी पापा ने बोला हम जा रहे हैं। फिर मम्मी और रोए नहीं, बट मैं थोड़ा बहुत रो गई थी उनको जाते हुए देख के।
जब मेरी माँ बोलती थी तो तुम्हें भी ये school पढ़ना पड़ेगा, सो मुझे बहुत डर लगता था, सो, क्योंकि मेरे पास तो हॉस्टल में बसने का कोई आदत नहीं था ना।
जब बच्चे हमारे अपने घर से आते हैं तो हम ब्रिज कोर्स के साथ साथ उनके काउंसलिंग की व्यवस्था भी करते हैं, जिससे बच्चे यहाँ से तनाव मुक्त हो जाते हैं।
जॉयफुल लर्निंग, बच्चा बिना किसी स्ट्रेस के सीखे, उस पर हमारे एक फोकस रहता है।
सो यहाँ आके देखा तो सारे मेरे टीचर्स भी मुझको इनकरेज करते थे, तो this kind of pushed me to do better in my life.
Music पूरा एक पार्ट ऑफ मी है। So I was sharing with them these things. So I was able to connect with these things and connect with the students.
इन बच्चों की खेल में उपलब्धियों को देखते हुए सरकार पंद्रह स्कूलों में centre of excellence in sports और पचास स्कूलों में सेंटर ऑफ आर्चरी बनवा रही है। इन खेलों से ये बच्चे एकजुट होकर और साथ में मिलकर निरंतर प्रयास करना भी सीख रहे हैं।
बॉक्सिंग में निश्चित रूप से हमारे madhyapradesh में भी कोई माहौल नहीं था, लेकिन मैंने ये देखा है कि हमारे Tribal बच्चे बड़े ऊर्जावान होते हैं। बॉक्सिंग के एक्सपर्ट्स को हम बुलाते हैं और करीबन चार से पाँच माह तक प्रतिदिन एक घंटे उनकी प्रैक्टिस कराते हैं, जिसके परिणाम ये है कि देश में सर्वाधिक बॉक्सिंग में हम लोग मेडल प्राप्त कर रहे हैं।
बच्चे लोग maximum of them interested in sports. जब हमने basketball भी शुरू हुआ, you know, I went, I took my team.
जब गए थे तो उतना सक्सेस नहीं हुआ क्योंकि हम न्यू थे। जो हम लूज़ करके आए उसके बाद सीखा कि क्या है वहाँ का मतलब स्टैंडर्ड।
हमारा बच्चे लोग इतना पैशनेट था, इतना हार्ड वर्क किया था that we started to win everything. We won C B S E का दो बार नेशनल चैंपियंस basketball में, तमिलनाडु में, आगरा में। We had played in Jaipur, we had now we had travelled.
तो यहाँ पे जो भी सीखा था हमने लाइक कि टीम वर्क कैसे होता है, जो चीज़ कर रहे हो कि कितने डेडिकेशन से करना चाहिए, कितना हार्ड वर्क ऐसे ही नहीं मिलता है जो भी तुम कर रहे हो।
हमारा E M R S gangyep started winning ways. Slowly, slowly बच्चे लोग का I think they started to become hopeful.
खेल हम में एक जज्बा जगाता है, कभी हार ना मानने का जज्बा। इस जज्बे को बढ़ावा देने के लिए सरकार हर वर्ष नेशनल कल्चरल sports मीट कराती है। देश भर के एकलव्य स्कूलों से ढाई से तीन हजार बच्चे इस आयोजन में भाग लेते हैं। इस आयोजन में बच्चों को अपना हुनर दुनिया के सामने प्रस्तुत करने का और एक दूसरे से सीखने का महत्वपूर्ण मौका मिलता है।
दो हज़ार अठारह का जो हमारा सी बी एस ई का रिजल्ट आया उसका रिकॉर्ड आज तक नहीं टूट पाया है। टीम एकलव्य को सैल्यूट।
ये school बच्चों के लिए अब एक परिवार की तरह है। बच्चों के खाने पीने, पढ़ाई, किताबें, यूनिफॉर्म, हॉस्टल, हर जरूरत का ध्यान सरकार इसी योजना के माध्यम से रख रही है, वो भी निशुल्क।
हमने इस विद्यालय को आलय में परिवर्तन किया है। आलय मीन्स बच्चा अपने को, इस school को अपना घर समझता है।
The aura here, the what to say, calmness, everything, the love, friends, like family की तरह था यहाँ पर।
कॉम्प्लीमेंट मोस्ट कॉमन और जो हमको एनर्जी भरता है कि पहले अपीयरेंस में it doesn't look like a सरकारी school.
जो हमारे प्राइवेट school है उनके लेवल का school है सर, उनसे अच्छा ही है सर हमारा। तो हमें कोई फीस भी नहीं देनी पड़ रही, पेरेंट्स पे कोई बर्डन नहीं है sir.
So the fact that the school is free in the first place itself is a blessing for all of us.
हमारे यहाँ तो काफ़ी बच्चे जो पढ़ते नहीं हैं इस वजह से कि प्राइवेट में तो इतने महंगाई है, पर अगर उन्हें ऐसी फैसिलिटीज़ मिले हर जगह पे तो क्यों नहीं कोई पढ़ेगा।
ये school एक अच्छे परिवार की तरह बच्चों के संपूर्ण विकास का ध्यान रखते हैं। आधुनिक शिक्षा के साथ ये भी जरूरी था कि बच्चे अपने पारंपरिक समाज और संस्कृति से जुड़े रहें और कामयाब होकर इस समाज और संस्कृति के विकास में योगदान दें।
धीरे धीरे लोग अपने जड़ों से दूर होते जा रहे हैं और जो सांस्कृतिक विरासत है विशेष रूप से tribal कम्युनिटी की, ये तो जीवित रहनी चाहिए। हमने बच्चों से कहा जो चीज़ आपके डेली यूज़ में है उसे लाइए। आज की डेट में ढाई सौ से तीन सौ आर्टिकल हमारे पास हैं।
उनकी संस्कृति को यदि हम संरक्षण नहीं करेंगे तो यहाँ पर उनको अरुचि होगी और विद्यालय के प्रति उनका आकर्षण खत्म हो जाएगा। उनके संरक्षण और संवर्धन के लिए भी हम पूरा प्रयास कर रहे हैं।
I want to go back, मतलब अपने tribal एरिया में education फील्ड में काम करना चाहता हूँ।
Being from a tribal society, I always wanted to do better for my people uh, in a mass.
मैं लोगों के बीच में रह के उनकी परेशानी समझना चाहती हूँ और मैं अगर नेता बनी तो मैं एक ऐसा ही school खोलूंगी जिसमें मेरे गांव के बच्चे और मेरे ब्लॉक के सारे बच्चे पढ़े।
और इस सब का नतीजा आज आप सबके सामने है।
तो आई मुझे I I T Roorkee में मैथमेटिक्स एंड कंप्यूटिंग ब्रांच होती है, वो मिली है।
I I T Dhanbad है सर।
अभी मैं पी एच डी की प्रिपरेशन कर रही हूँ।
Uh, M B B S doctor, currently working in a private hospital in Gangtok, East Sikkim.
मुझे बताते हुए बड़ा प्राउड फील हो रहा है कि हम लोग दो हज़ार उन्नीस में जब अचानक से हमें एक इनविटेशन लेटर मिला कि म्यूज़िक ग्रुप की टीम को राष्ट्रपति भवन में एक विशेष परफॉर्मेंस के लिए इनवाइट किया गया है।
फरवरी दो हज़ार तेईस में भारत की ऑनरेबल प्रेसिडेंट श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने एकलव्य school के बच्चों को राष्ट्रपति भवन में आमंत्रित किया।
दस से बारह बच्चे हो चुके हैं, सौ में से सौ नंबर लाए हैं।
दो हज़ार बाईस तेईस में लगभग मेरे सोलह छात्रों का चयन जे ई ई और मेडिकल में हुआ है।
I am so proud, so happy that हमारा school से बहुत सक्सेस स्टोरीज you know निकल रहा है, starting with Indian national player Nima Doma.